हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे वर्गमूल निकालना। तो पहला सवाल है 5184 और दूसरा सवाल है 9801। तो इसे हम बहुत ही आसानी से हल कर लेंगे। एक एक चीज़ को आप ध्यान से देखिएगा, क्लियरली आपको भी करना आ जाएगा। तो आप सबको 1 से लेकर के 10 तक का वर्ग निकालना तो आता ही होगा, अगर नहीं भी आता है तो यहाँ पर मैंने लिख रखा है, आप इसे देख लीजिए। यहाँ पर एक एक स्टेप को आप फॉलो कीजिएगा। पहला नंबर में आपको करना है जोड़ा लगा देना है, और सवाल आपको इस तरह से रहता है तो डरना आपको नहीं है। क्या करना है, आपको जोड़ा लगाना है, तो जोड़ा लगाइए, पीछे से 84 अलग हो जाएगा और 51 अलग हो जाएगा। तो अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये जो 84 में 4 आपको दिख रहा है, अब ये जो 4 है, ये 4 किन किन के वर्ग में आ रहा है 4। तो इजीली आप देख पा रहे हैं, ये जो 4 है, एक तो 2 के वर्ग में आ रहा है 4, एक तो 8 के वर्ग में आ रहा है 4 आ रहा है। यानी अगर हम 8 के वर्ग कर रहे हैं तो इकाई अंक कितना आ रहा है 4, और हम 2 के कर रहे हैं तो आ रहा है 4। तो अब क्या कीजिए, आप 2 और ये 8 लिख दीजिए। ओके, अब ये 84 को काट दीजिए, खत्म बाजार। बचा कितना हमारा 51। तो अब आपको क्या करना है, ये जो 51 है ये किन के वर्ग के बीच में आ रहा है, किन किन वर्गों के बीच में आ रहा है। तो यहाँ पर इजीली आप देख पा रहे हैं, ये जो है 7 या और 8 के वर्ग के बीच में आ रहा है, यानी 7 के वर्ग में कितना है 49 है, तो 49 क्या है 51 से छोटा है। लेकिन 8 के वर्ग में क्या है 64 है, जो कि 64 जो है 51 से बड़ा है। तो 7 और 8 के बीच में क्या रहा है, ये संख्या आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, ये छोटा वाला यानी 7 और 8 के बीच में आ रहा है, तो 8 से छोटा क्या है 7 है, तो 7 को आप लिख लीजिए। ओके, आप स्टेप को ध्यान से सीखेगा, आपको क्लियरली आ जाएगा मेरे भाई। अब आपको क्या करना है, 7 और 8 में छोटा 7 था तो हम लिख लेंगे। अब 7 और 8 को गुना कर दीजिए, 7 और 8 को आप गुना कर दीजिए, तो 7 और 8 के गुना करेंगे तो 7 अठे कितना आ जाएगा 56। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, अब ये जो 56 आ गया, आप ही बताइए कि ये जो 56 है 51 से बड़ा है कि छोटा है? तो 51 से ये बड़ा है, यानी 51 जो है वो 56 से छोटा है। अगर छोटा है तो आप क्या कीजिए, इसमें से छोटा आपको कौन दिख रहा है, 2 और 8 में छोटा आपको कौन दिख रहा है, तो आप आसानी से लिख दीजिएगा 2। तो बस छोटा है तो यार 2 लिख दो, बस यही हो गया मेरे भाई, बस ये बन गया, इसका 72 आ गया। तो 51 और 84 का वर्गमूल कितना हो जाएगा, 72। ठीक है, तो इस तरह से आप बनाइएगा। चलिए दूसरा एग्जाम्पल को समझते हैं, इसके बाद आपको और भी आसानी से क्लियर हो जाएगा। दूसरा सवाल क्या है, 98 01। अब जोड़ा लगाना है तो पीछे से लगाएंगे तो 2 का जोड़ा लगा दिए यहाँ और हो गया, और बच गया यहाँ। तो अब आप देख रहे हैं यहाँ ये दोनों में एक है, ठीक है, तो एक जो है वो किन किन संख्याओं के वर्ग में आ रहा है, तो अब आसानी से देख रहे होंगे एक के अगर हम वर्ग करते हैं तो 1 आ रहा है, और इसके बाद हम 9 के वर्ग करते हैं ना तो 1 आ रहा है, यानी इकाई अंक में 1 आ रहा है। तो आपको तो पता लग गया कि 1 जो है वो तो 1 के वर्ग करने पर आ रहा है और एक तो 9 के वर्ग करने पर आ रहा है। तो अब आप क्या कीजिए, 1 और 9 के बीच में आ रहा है तो 1 और 9 को लिख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर स्टेप देखिए, ये दोनों को मैंने क्या कहा था, काट दीजिए, बच गया हमारा 98। अब ये जो 98 है किन किन संख्याओं के वर्ग के बीच में आ रहा है, तो 98 जो है मेरे भाई ये 9 के और 10 के बीच में आ रहा है। यानी अगर हम 9 के वर्ग करेंगे तो 9 9 81, जो कि 81 जो है वो 98 से छोटा है। और यहाँ 10 के वर्ग कर रहे हैं तो क्या है, 10 के 100 है, यानी 98 से 100 बड़ा है। तो 10 और 9 में कौन छोटा है, 9। तो छोटा वाला हमेशा आपको लेना है, ठीक है। तो 9 और 10 में छोटा कौन है, 9। तो पहले नंबर में आप 9 लिख लीजिए। अब आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए, 9 और 10 को आपस में गुना कर लेना है। तो 9 और 10 को गुना करेंगे आपस में तो 9 दहा के कितना हो जाएगा, 90। ओके, इजीली आपको पता है। अब यहाँ पर स्टेप क्या करना है, अब देखिए 90 जो है ये 98 से छोटा है कि बड़ा है, तो आप कहेंगे कि 98 क्या है, बड़ा है 90 से। तो 90 से बड़ा है 98, यानी 90 क्या है, 98 से छोटा है। तो जब यहाँ पर बड़ा हो गया तो अब आप यहाँ ये दोनों में जो भी बड़ा आपको दिख रहा है ना, 1 और 9 में बड़ा कौन दिख रहा है आपको, 9। जब यहाँ बड़ा है तो ये दोनों में बड़ा कौन है, 9। तो आप 9 को लिख लीजिए, बस ये बन गया। जी हाँ साथियों, 9801 का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो 99 हो जाएगा। आप समझ पा रहे हैं ना? तो गाइज इस वीडियो में मैं दो एग्जाम्पल लिया हूं, अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो आप इस वीडियो के नीचे लिख दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए यार लाइक का बटन दबा देना। Bye bye, take care.